आज फिर से एक लोकेशन पर हूँ और जैसे कि मैं देख पार हूँ आप बेदे बैक्गरॉंड में कुछ एक घर है पूरा ना सा मिट्टी का घर है तो उसको पत्वर काम करेंगे और मैं यह आप दिखाना चाहूंगा जो हमरे साथ है और मैं किस तरसी से करूंगा काम को तो यहां पे जो भी हमरे साथ जुड़े है नीशा है नीशा का सिस्टर तर नाम क्या नीमी नी मी है यह नीमी है यह नीशा है यह सौरत ददा है और यह हम है तो अभी स्टार्ट किया हम ने तूमनल तयार कर है यह बड़ा सा थाम ने एक पैंटिंग हो गया बड़े से बड़े थमनल बना रहे और यहां पर जो स्पोर्ट है बहुत अचा ब्यूवर्स भी है यहां पे की सारे सवाल है इनके इन पेंटिंगbye कि बना जा रहा है क्या होगा आगया जाकर ऐसा एज एक थामनेल के लिए में है जो की sketch pin जो की camel का है और काफी प्यारा sketch pin है इसे मैं थोड़ा से यहां पे इस्तेमल करूंगा तो चली start करते हैं तो कुछ यह जो है क्यामन का है और यह सब आपको आर्टिकेट में अवेलबल हो जाएगा का भी प्यारा है आप देख सकते हैं जो भी थामनेल बनादा प्विकली एक करफली हमें जो भी इसा कुछ वाटर इसलिए लगारान थोड़ा स्प्रेट करेगा अमार भावाः लगा का थास हWhy भाज। जानो फॉं एल्टिकेटी एक फॉटबरेटी एकली के भाव जाएगा आपै बोलचे मेंकिडिव बालयजे भीम्टर शीड़वाद्वेग खेख राट देखी अकली बॉले जिए भी खाला के देगी जी कि अमया भागने के घृट रणा करना को जुरूरी की मैं जस्त गिला करके उसको श्क्रेट करना के लिए सोचा था इसलिए मैंने गिला किया वाहा प्रिम्न के आपका आपका एंगार। वार गारो टिवाणे जारा की मिराना है उते हाल थाव Boy जार थाव की मिलांट ये काखु में अन्लम्स हो आपाटर ये शाप्र कुनगा आप क्ला पाटका हुआए ये मिष्मानी थेख़ थेख़गा वड़्चे द है पाटका शापट करना जिर्टाइब आपकराइब नियुक्त और बहुतों कुछा हुआ हुआ है जार नहार जोग से बढ़ी है, इना बचिता है जो चुट है। दीज बचानों पखितों चाली बच्पितों आपका शाओ यह जो कि टरता है। जब झाली मैंगननी से अवज़ को पार ऑग्पानर्पी नἲंग़ . . . . अरफ जोग मादेवां जोग जोग हैं, यह जोगता है बना है खिर्पाद को अ घजाई यूूजजँदे यूज़ाय पर दो दोगा है यूजजब थोगा है यूज जजदाओ यूजजए टॉज़ाय थी यूज़ाख पेज़ा है कर दो कर दो उते हैं प्रावाद के नहां? यह सर्दादी यह को ने भाजे से पर नाकम ने भाजे? परोना में देंगे क्विक लिए थामनेल त्यार करने के लिए बड़ा इंटर्स्टिंग है कोई आरवन श्केचर है तो उनके लिए काफी इंटर्स्टिंग रहीगा और काफी अच्छा है जो की ब्रस्पेन इसे कहते हैं लिखा हूं यह क्या मिलका है और यह आपके आपके टिक में अबलेबल हो हो जगा मेरे कोपन को डियूस कर सकते हैं अचिंत्य कैपिटल में यह चाई एंट्यू हो आई है तो यहां पे थामनेल को तो दियान रखते हुए जो भी प्लानिंग हम कर रहते हैं उसमय इस तरह से पीपर के उपर साजाना है उसे थोड़ा सा समझ के आपके पीपर के क्या साईजे उसके अक्रोडिंग आपको घर को ठीक से अरगना है मतब क्या होता है कि जमिन के उपर जो घर है उसको एक आपको फ्रेम बनाना है मतब मन में एक फ्रेम बनाना है या तो आप एक लेयाउट कार्ड रख सकते जिसके अंदर से आप देख के उसको आप फ्रेम बना सकते उसके अंदर और कुछ फिगर एड़ करना बहुत जरूर इस तरह से दो फिगर डाला है जिसे कि आपस में कुछ conversation हो रहा है या ऐसा कुछ अधर ऐसा लगेगा कि हाँ और नैचरल ली कुछ उन्होंने आपस में बात कर रहा है जो भी कुछ फिगर वहां पर एक एक से ज़्यादा डालने से वहा भर मज़दर होता है तो ऐसा है आपस मैं दो फिगर डाल दिया और जिसे कि कुछ यहां पर करेक्टर यहां यहां पर कुछ इस तरह से कंपोजिशन थोड़ असा एक्टिव हो जाता है और एही बात घर के घर के उपर बहुत ही प्यार असा लाइट और शैडू है तो उसे हमें मेंटेन करने के लिए जो लाइट्स है वो हम यूलो कर इंडियान यूलो यह बंटमबर इन सब कलर के साथ हम कलर को दे सकते हैं तो यहां पर क्या की पेपर को मैं ज्यादा से ज्यादा मतब नीचे वाला पार्ट जो यूलो है उपर थोड़ा सा पार्ट जो है आसमान ब्लू ह तो यहां पर मैं यॉलो कार्ट इंडिया नियुलो और तोड़ सा बंटमबर मिला रहा हूं बंटमबर इसले मिला रहा हूं बहुत ज़्याता लाइट नहीं है बट है लाइट है तो इसके बीज में मैंने कलर को रखने के लिए कुछ ऐसा किया है चो कि आपको नहीं दिखा उस ने वीडियो में खर गिला जरूर करना है टाकि की आपको कलर फ्लोग और इसमेन में है तुक्षी कि अच्छा-कासा फ्लोग कर रहा है और आस्मान है दो इसके कि अएस्ज के साथ मर्ज कर दिया तो इसमें क्या होगा, कलर हर्मोनी ठीक से बना रहेगा, मतलब चाड़ तरफ कलर जो कलर में बहुत अलग अलग पर नहीं आएगा, एकनम कलर जो हैं अपस में मिक्स अब रहेगा, और यहां पर रोटेट करने के बाद मैं ड्राइ जुरूर यहां पर कर लूँगा, तो ड्राइ करने के लिए इसे यहां पर सीधा करके छोड़ देता हूँ, ओके यहां पर देख सकते की थोड़ा सा ड्राइ हो गया, मौसम काफी गर्मी का है और बरसात के दीन है, बारिस तो नहीं है बट गर्मी बहुत है और इस तरह से मौसम है तुरंती है, काम करने लाइक ड्राइ हो गया और यहां पर जो कलर में वास दे रहा हूँ, बंटमबर है, अल्टमिन है, उसके बाद और सा यह लोग कर भी मैंने इसके अंदर एड़ किया, और कुछ इस तरह से कलर वास दे रहा हूँ, जो कि एक शैडो में जो है शैडो वाला पार्ट को मैंने कलर्स इस तरह से फिल अप कर रहा हूँ, तो कि बोल बोल स्पेस में मुझे कंपोजिशन बाहर आ जाए, मदब दिखे डिक्टाब, उसके बाद उसके अंदर डिटेल्स में हम चलेंगे, ऐसा ही नहीं करना है कि फैली खिर्की बगरा बनाने लग जाना है, ऐसा कुछ नहीं, फले मोटा मोटा जो है, कलर से जो दिखता है, उसके उपर काम करना है, तो ब्रस भी बड़े साइच के लेना है, फ्लैट, बड़े साइच के जिससे कि आपको एकदम से उभर जाए, और कुछ वाटर ड्रॉपिंग टाइम टाइम दिया कियों कि अप ओल्ड बेल्ड के साइच के बजए से कुछ कलर के ड्रॉपिंग भी दे रहा हूं, कल कुछ वाटर ड्रॉपिंग दे रहा हूं, तो अपने अपने मिक्स अप होके हो, आपे तोड़ा ड्रामा क्रेट कर जाए, और हमें इस तरह से जब डार्क पार्ट होता है, आपको गिले-गिले में ही आ कलर लगाना है, पूरा-पूरा नीचे नहीं आएगा, थोड़ा सलका सा नीचे के रुख जाएगा, ऐसा हलत में लगाना है, तो इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि वर्टर कलर मीडिया में सबसे ज़रूर यह टाइमिंग, और यहां पी जो फीगर से, जब हलाकि मैंने फास्ट में उसको संभाला नहीं, इतना जोरूत नहीं है, हमारे पास वाइट कलर भी है, पैचुला भी है, उसको हाइलाइट निकल सकते है, छोटा-छोटा दो फीगर में रखा है, और उसको अभी मिंटेन करूं किया मैंने, वहां पे अच्छी तरह मिंटेन करके, फिर मिंटेन कर में इसक्या होगा, वाइट ठीक सड़ दीखिए गा नहीं, तो अब देखा कि मैंने इस बहुता पार्ट में गीला क्या, तकी फास्ट वासके बाद, सिक्एंड वाज में आया, तो छट पर गीप जाए नहीं किया, च्छट पर जज़ादा वोटर के साथ मैं गाइड कलर को तो थोड़ा सा लगा रहा हूँ, अभी ऐसा सोच के लगा रहा हूँ कि इसे बार बार नहीं लगाँगा, तगरीबन एक बर ऐसा लगाँगा, कि वहाँ पर जो color value मुझे दीख रहा था, वो मुझे आ जाए, सुखने के बाद भी, और इसके थोड़ी दिर बाद में हम कह करेंगे, color brush को गिला करके उपर lining मारेंगे, तो जो टीन का, जो line होता है न, टीन सेट्स के जो lines बनते है उपर की छट के उपर, वो आ जाएगा, तो हब notice करेंगे, तो वो भी एक समय वो लगाए जाएगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा न थोड़ा बहुत orange के इंवराइड करते है, तो इस तरह से color mix करके, थोड़ा सा नीचे वाला color तो है, थोड़ा सा dark कम है, मदब ultimate को हरटा दिया, थोड़ा बहुत alizarin के इंजन भी बिच बिच में आप add on कर सकते, यूंकि इसके अंदर थोड़ा violet असर भी करेगा, थोड़ा, यूलो को, यूलो के shadow को maintain करने के लिए आपको violet color का इस्तिमन कर सकते है, मतल़ violet के साथ अगर इंडियन यूलो या यूलो का ऐसे कुछ भी यूज करते है, वो जो color है, यूलो वाला दिवर के उपर shadow अच्छी तरह बनता है, तो यहाँ पर मैं यहाँ एक steps, जो शीडी बोलत हम आपके घर के होने का एसस कराएगा, उसके दीवार होने का एसस करेगा, तो कुछ object को हम इस तरह से place करते हैं, जिससे की और जदा अच्छा हो जाए काम, कुछ activity हो जाए, तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा maintain किस तरह से कर रहा है, आपको आप देख सकते हैं, बहुत ही symbols हमल के step by step को काम को किया गया है, जहाँ पर random bowl stock करना है, जहाँ पर फोड़ा सा maintain करना है, वो भी जुरूर maintain करना है, और मैंने तगरीवन इस composition को करते हुए, चार से फाज पर मैंने दूर जाके देखा है composition कैसा हो रहा है, और क्या changes लाना है, यह सब चीज़ भी करना है, इसा नहीं कि आप बार-बार composition को अब दूर से तोड़ा देखेंगे तो आप ठीक से feel कर पाएंगे, वो ज्यादा जूरूरी है, प्लानिंग, मतलब आप काम कर रहे तो ऐसा नहीं कि आपके धियान और कहीं पर है, कहीं घुमने जाना है, यह सब बगरा-बगरा, खाने-पिने मे ऐसे ऐसे नहीं होना चाहिए, जो भी कुछ करना पहले कर दीजिए, पुरा फोकस से आप काम किजिए, आपके काम जब आप करते हो, क्योंकि उस समय कुछ ना कुछ आपको composition से add, जो अभी आप काम कर रहे हो, वो दोनों के बीज में कुछ ना कुछ नया हलचल निकल के आता है, तो वो उस चीज को आपको समझना पड़ेगा, क्या ऐसा कर सकते हैं, और उस stage में आप अगर आपके मन को कहीं और किसी के साथ एंगेच करते हैं, या थोड़ा सा भाग लगाते हैं, तो कहीं ना कहीं, यहां पर वो चीज आप भूल जाएंगे, या मिस कर जाएंगे, त तो जब आप काम इस तरह से काम करते हो, तो कहीं ना कहीं वो आपके थोड़ के साथ, आपके काम के साथ, और भी कुछ ने चीज बाहर आने का समय होता ही है, तो वो जुरु ध्यान दे, काम से, मन से काम करें और स्पोर्ट में उस चीज को महसूस करेंगे, उस क्लाइमिट क को महसूस करें, उसके कलर्स को महसूस करें, तो तब जाके यह सवाब अचिब कर पाएंगे, और जहां पर जिस तरह से स्टोक्स आप देखेंगे, कि पहले मैंने टीन की स्टेट में एक कलर लगा है, फिर देखा उसके उपर छाया सा भी गिर्ज बीज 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 ब पती होगा, और कोई बीज बीज नहीं छोड़ेंगे, नेगरिटीव स्टेट हो या चारो तरफ पर भी बड़ा सा दीवार एक दम फूरा पूरा नहीं छोड़ेंगे उसको कुछ हल चल डालेंगे भी इंगेज करना है उसको तो यहां पर आप देखा कि टीन की छद में मैंने कलर एड़ ओन कर दीजिए लिए शैडव शैडव थोड़ा सा फिनिंग हो जाए और क्या ड्राइब होने के करन मौसम भी ड्राइब होने के करन मैं छोटे-छोटे स्पेस में गिला कर रहा हूं और आपके कुलर को फ्लौ कर रहा हूंike पानी में तैरबना चाहिए तो तब ही वह मज़ा आएगा तुस्जे अब ने देखा सूरु से पानी पानी करके तो आप में जहां पर बिजूरत पर पहले पानी लगा रहा हूं फिर कलर को फ्लो दे रहा हूं कुछ ड्राइवरसिंग भी होता है लास्ट में आप पेड में देखेंगे कुछ ड्राइवरसिंग होगा कलर के फूब तोब हमए पेड में एलो को फड़ा सा एक्टिव कया योलो होकर है थोड़ा सा उसके साथ फोरा सांडल का सामने हैं । उसके सरत हैं कि और फ्लिडटे का संहुटेशन भी बडा गिए है ठाहिए अँछ के पिलराई के जिसके बैलेंस भी बन रहे तो इस तरह से ध्यान रखना होता है और रेफेरेंस भी आपको बताता रहता है कि क्या है क्या नहीं है तो एक तो रेफेरेंस से भी मिलता रहता है चीजे और यह सब जो है आपको एक दिन में अचिबनी होने वाला है तो आपको ध्री-द्री आए जो भी चीज आप बनाते हो अन्दास्पोर्ड में आप अगर सुरू इनिसियल स्टेज में हैं तो आप दे दे आगे बढ़ेंगे एक चीजों को करना है तो यहां पे प्लास्टिक था बाएं और और वो प्लास्टिक तो था और फरेंस के अंदर but मेरे यहां पे फ्रेम जो है डार्क शेट्स आने से क्या होगा वो जो फूकल पॉइंट में मिंटेन करने की कोशिश कर रहा हूं काफी दिर से लाइट दो बिलिंग्स के उपर वहां का जो एक्टिविटी उसे थोड़ा सा फूकस करने के लिए बाकी एरिया को हम मर्ज भी कर रहा है या उसको ढग भी रह बांद जाए ठीक है तो यहां पे कुछ ग्रिनरी है काई जमा हुआ पूल्ड पूद इंटा वगरा था हर चीज पर प्रॉमिनेंट दिखाने की जुरूद नहीं है थोड़ा सुआ का जो कलर्स लिया मैंने वहां पे जो कंपोईशन के जो कलर्स था उस कलर्स को मैंने अपल में यहाता है कि क्या करूंगा क्या करूँ आभी क्या करूगा ऐसे तो रिफरेंस को अच्छी तरह धियान से देखिए तो वहां आपको बहुत कुछ बताने वाला रिफरेंस तो रिफरेंस के अंदर बहुत सारे चीज है जैसे राइट साइड यह वाला पार्ट में कुछ बोड़ी बगरा बोड़ी बोलूं ठीक है जो जो सिमेंट के कटा आता है बोड़ी आता है उसके अंदर जो भरते न ऐसे कुछ भड़ा भड़ा सा रखा हुआ है रे तरूता होगा कुछ बजरी जो भी है बट मैंने उसको हटा दिया उसको हटा के थोड़ा सा दोनों तरफ ज तो आप उसी को देखते रहेंगे तो जो मैं कहानी करेट कर रहा हूं उसके अंदर जो दो फिगर्स है जो बिल्डिंग से बिल्डिंग के लाइट अंड शैडव जो सीड़ी बनाया है उसके शैडव इन सब चीज़ को दिखाने के कोशिश कर रहा हूं वो कहने के आप नहीं सब यहां पर नीच जो उनको देखते रहेंगे तो इसलिए उनको नहीं करना है करना हैं खराब नहीं करना हैpart 3 सीज़ू है उँचा लाँ चानीचा बला जो एफेक्ट है वह आ जाता आराम से ली आ जाता है यह ब्रस काफी इंट्रस्टिंग है काफी मस्त ब्रस है अम स्टेशनर का है कंपणी का नेम स्टेशनर सैंट के आप जाके पर्चिस कर सकते है मेरा कूपण कोड यूज कर सकते हैं मेरे कुपूर्ण कोड है अच्छेंट है यह और बता तो यह पेपर जो मैं यूज कर रहा हूं संदर्श का है संदर्श हाइवाइट हाइट जो की वाटर प्रोड है पेपर एथिरियंदे जिश्म और साइज है 16 by 12 इंच के तो कफी प्यारा है अच्छ अब ज्प्रोडर का ऑपना ज्ब्राव होते है है इस तर बाप उभ्ट पूरे वीडियोस देखते भीएगा क्योंकि बहुत सारे वीडियोस डिफ्सन डिफ्सन डिफर्ण बाते सामने आता है, तो मैं उसको रखने की कोशिश किया है और आगे करता रहूंगा, तो जरूर सिस्तों समझने की कोशिश की जितना मुझे आ रहा हाए मैं आपको कोशिश कर रहों के श्यायर करने की हमिए व्याइन जो प्रिश एक एक प्रसे हैं हर सी का पूछते हैं मुझे कि-क कौन और मीग्ही है कि काम होँ जाता है यह कहते हूं कि यह प्रपूर साइब क का प्रस ते आन से हे हार की एक बड़े आर्टिस्ट जब कुछ इस तरह से प्लानिंग करते तो वो कुछ ऐसे नॉर्माल सा कुछ चीज़ को लेकर करके मार्केट में ले नहीं लेकर आएगा आपके लिए तो यह ध्यान जुरूर रखे है सरना की बेस्ट क्वालिटी हो और सबसे ज़्यादा उनको कैसा है तो इसी सबसे आपने एक दम निश्चिंट वके लिए सकते है और बता दो नेच्रल हेर होने के कारण कोई भी जब भी अपके नेच्रल हेर यह लग जाता ना किसीवी चीज़ गा नेच्रल हेर है तो वो थोड़ा फॉल होता है मत गिरता है थोड़ा दो-चार मत वै जबरदस्त होता है तो हाला कि मैंने जो ब्रेश लिया है सर से वो काफी अच्छा है मतब नॉन स्टॉप में काम कर रहा हूं साइद दो साल से उपर हो गया विज-विज में थोड़ा थोड़ा क्लीन करता हूं शोप से शोप आता है इसका भी ब्रेश क्लीनिंग का तो उसे आ तो जुरूर उसको आपको क्लीन करना है तो थोड़ा दिटेल्स करता रहा आपको बातों के बीज-बीज में और यहां पे कुछ टार को इस कलर एड़ कर रहा हूं इसना तो गरिन दिखता है किसी भी कलर्स के उपर बहुत ही जो पहले कलर है बहुत देखने में बहुत डार जरूरत है ठीक है तो यहां पर जो जो डार्क जितना जरूरत है डार्क वो हम अप्लाई कर रहे है तो यह पहले यह मोटा-मोटा शैड़ो डाला था फिर मोटा-मोटा खिरकी वाला डाला अभी उसके अंदर और कितना डार्क करके उसके खिरकी के अंदर जो अंदर-अंद और इनके दौरों आप एक चीज़ नोटिस करेंगी जो बाएं की और जो आसमन है और उसके साथ जो लाइट दिवर के उपर आ रहा है वो कनेक्ट हो चुगा तो उसको मैंने जब दूर जाके थोड़ा साथ देखा कि वो लाइट पास हो रहा है मतलब वो लाइट जो रहा है गर का जो डिज़ें को कनफ्यूस कर रहा है तो मैंने क्या किया पिर आप थोड़ी दिर बाद में देखेंगी है जो बाइये हात में, जो area है वहां पिर कुछ पेड़ का हाला कि वहां से देख नहीं रहादा है मैंने उस पेड़ को ठीक से क्लर कुछ ऐसा apply किया जिससे कि घर अलग हो गया और background जो आसमान से जुड़ा हुआ हो जाएगा तो घर ठीक से हाइलाइट हो जाएगा तो यहां फिर से मैं ड्राइं होने के बाद मैंने बोला ना कि फोड़ा सा मोटर ब्रस यूज़ करने से अच्छा होता है कि इस तरह से मोटा बोल्ड कपी छोटी छोटी डीटिल्स ऐसा ठीक घिक्न है, तो मोटे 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 सक बोल्ड स्टोक्स के साथ कुछ कलर को कंऴज कर दिया तो यहां पर दिखो थोड़ा इंत्रस्तिंग मनने क्ली तोड़ा रेट का टच्च भी दिया ओरन्ज्च ना इंटा diyas a ूसा भी touch ups दिया कुष डर्क आंटərक कुछ तो हैं अ कांट्रास डालना उसी के पास में फोकल पॉइंट है तो हर जाएगा कोना तो कोना आप डालेंगे तो भी कही ना कहीं खरब होता है मैं ऐसा सोच रहा हूं बाकी आप जब करेंगे आप कुछ भी कीजिए ट्राइ कीजिए जब तक नहीं करेंगे नहीं समझ वारा कि क्या हुआ तो तो यह वाला पार्ट में अभी जो कहीं लगा रहा हूं कलर तो यह वाला पार्ट में आप देखिए कुछ ऐसे मैं इन हलका से greenery किया है जिसके जिरी आप आप यहां पे देख सकते कि जो मेरा घर का जो lights जो source आ रहा था उसके पर जो शाया बन रहा था light space है वो आलाग हो जाता है आसमान के साथ तो यह वाला मैंने आलाग किया था वो अब जैसे से मूड क्रिट करने के लिए यहां वाँ का जो village का जो इस तरह से जो जो बनावटी है उसको मेंटेन अगने के लिए उस तरह से फिर हमको डालना पड़ेगा ऐसा नहीं कि पूरा छोड़ दिया और खाली-खाली सा मैसूस होगा पेर पोदा पते यह वो अग्रम-ग्रम तो यह सब डालना पड़ेगा तब जाके आपको activity आएगा बट उसको अग्रम और बग्रम को ठी लचका कफी प्यारा इस नाम देंसिंग ब्रत सकता हूं एक मिनम में उसको पर्फेक्ट बता देता हो Core के मेरे हाथ में है नमबर वन ग्रीन कलर के हैंडेल्स है फिलार तो नमबर वन साथ इसका रिगर ब्रेस के नाम क्यायर वी आपको साइद मिल सकता ही है तो आर्टिकेट में आप जैसे शमय है ब्रैंड ने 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 बरत से निकाल रहा है काफी अच्छा मुझे देखने को मिल रहा है तो यहां पर देखे जो स्टेप्स है थोरा उसका जो डीटेल्स है उसके शेड़ो इस सब कुछ तरफ रह करके मेंटेनी भी किया है थोड़ा सा यह जो कलर वास दे रहे तोड़ा इतना कि बहुत जार करके हाट करके फजरत नहीं हलका सा हलका सा एड़ाउन करके वहाँ पर ड्रामन्स करेट करने कुछ सामान है कुछ बड़ा है जो भी कुछ आप ऐसा महसुस करना चाहते और कलर्स मे जैसे खाना बनाते बहुत सरे मसाला डलते इस तरह से कलर्स में आप देखेंगे नोटिस करेंगे आपको लगता है कि लिमिटेट कलर है हम बोलते है कि लिमिटेट पैलेट यूज हुआ है कलर यूज हुआ है ऐसा कुछ में नहीं है लिमिटेट पैलेट या लिमिटेट कलर मादब उभर के नहीं आ रहा है बहुत बैलेंस में हैं बहुत सारे कलर्स हैं नोटिस करेंगे नीचे वाला एरिया में खास करके बहुत सारे गरिन दीखेगा ब्लू दीखेगा यलो दीखेगा हर एक कलर है वाइलेट है हर एक कलर है तो वह हर एक कलर होने के बावज़ोद एक कुछ है नीचे बहुत सारे colors full जो चीजे था बड़ेगे एक चीज को नहीं बनाया हमने colors को mix करते हुए mix में तो सारे एकटा घोला नहीं है उसमें भी variation रहा और कुछ ऐसा आपने जो आपके जो सामने हैं दिखाई दे रहा है वो ऐसा कुछ देखने को मिला अब यहाँ पे कुछ बात आता है कि figures जो भी बना तो उसमें क्या color दे तो अब जस्ट मन में थोड़ा सा देखने की कोशिश करना जो भी अपने figure छोड़ा है वहाँ पे वो figures को आप सोच सकते कि क्या ऐसा color रखो जिससे की अच्छा लगे तो मन में देखने की कोशिश करना मैं यहाँ पे मन में देखने की कोशिश किया एक बार yellow रख के सोचा मज़ा नहीं आए थोड़ा फिर मैंने मन में ही सोचा कि थोड़ा pink करूं पिर और गाउं में ऐसे paint दालना नहीं है लोंगी डालना है बनियन डालना है तो थोड़ा connect करेगा विलेज के escape के ओपर विलेज केप को थोड़ा connect करेगा तो कुछ इस तरह से है मैं उमीद करता हूं कि आपको आच्छा लगा बहुत कुछ सीखने को मिला ओके तो यहाँ पे painting मेंना complete हो चुका है तो यहाँ पे वो जो light है आ रहा है जा रहा है बट उसको capture करना जुरूरी था जो किस composition के अंदर मैंने इस तरह से light को maintain करने की कोशिश किया और composition में क्या कुछ add-on किया वो आप देख सकते किस तरह से वहाँ पे character डाला है और यह धीर धीर डिबलप होता है जितना ज्यादा काम करेंगे उतना अच्छा इस तरह से character को play कर पाएंगे तो thank you so much बने रेने के लिए मिलेंगे next composition के साथ